हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज हम आपको पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाना बताएँगे। इसके लिए मैंने आलू को और पत्ते गोभी को दोनों को उबाल के बनाया है। इसे सब्ज़ी बनाने से इसका टेस्ट अलग आता है और सब्ज़ी इसकी थिक होती है, गाढ़ी होती है। इस तरह से मैंने पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनाई है। ये पत्ता गोभी है, इसको बारीक बारीक काट के मैंने उबाल लिया है। कुकर में इसको मैंने उबाल लिया था और आलू को भी उबाल लिया है मैंने। अब मैंने इसके लिए ये लहसुन ले लिया है, हरी मिर्च है, टमाटर, प्याज सारे को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अब मैंने अपने कढ़ाई को हीटर पे रख दिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। दो चम्मच के लगभग मैंने इसमें तेल डाल दिया है। ये मैंने जीरा डाला, जीरे का तड़का हो जाएगा। फिर ये लहसुन डाल दिया है, ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा और इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे और इसको हम थोड़ा सा भूनेंगे, अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा लाल हो जाएगा। फिर इसके बाद हम इसमें जो मैंने बारीक प्याज काट के रखा था वो इसमें हम डाल देंगे। और इसमें मैंने जो बारीक कटा हुआ प्याज था वो भी डाल दिया है। अब इस तरह से इसको हम चलाएंगे ताकि ये थोड़ा सा ब्राउन होने तक इसको हम भूनेंगे कि मेरा प्याज थोड़ा सा रेड कलर में आ जाए। फिर उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। ये थोड़ी सी मैंने हल्दी पाउडर डाल दी है और इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। थोड़ी सी तीखी सब्जी होती चटपटी तो अच्छा लगता है खाने में। इसमें मैंने हल्दी मिर्च, ये गरम मसाला, धनिया पाउडर, ये मिक्स है, ये भी डाल दिया मैंने इसको। और इसे मसाले को हम अच्छे से भूनेंगे, इसको तेल में थोड़ा सा भून लेंगे। फिर इसके बाद हम थोड़ा सा इसमें कलर फूड कलर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया मैंने। इसे डालने से सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मेरा मसाला अच्छे से भुन जाए। इसमें मैंने पानी डाल दिया है और इसमें स्वाद अनुसार मैंने नमक डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से प्याज को गला लेंगे। इस तरह से देखिए मेरा ये मसाला भुन गया है, तेल छोड़ दिया है। अब मैंने इसमें जो बारीक कटा हुआ टमाटर था वो भी डाल दिया है। अब इसको भी हम अच्छे से चलाएंगे और टमाटर मेरा गल जाएगा। उसके बाद ही हम इसमें जो पत्ते गोभी को मैंने उबाल के रखा था, मेरा टमाटर गल गया है। ये मैंने पत्ते गोभी को उबाल के रखा था, अब इसको हम डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके लिए मैंने आलू भी उबाल रखा है, अब आलू भी उसमें हम डाल देंगे।
इस तरह से सब्ज़ी भी मेरी जल्दी से हो जाती है। आलू भी डाल दिया, ढक दिया दो, एक से दो मिनट के लिए और ये सब्ज़ी मेरी लगभग रेडी हो गई है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसको हम कटोरे में सर्व करेंगे। इस तरह से मेरी पत्ते गोभी की सब्ज़ी तैयार हो गई है। मेरे चैनल, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट्स में बताइएगा पत्ते गोभी की सब्ज़ी उबाल के कैसे बनी थी। अपनी फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।